अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम अपना नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं जो कि है हमारा टॉपिक इंटेंसिटी ऑफ साउंड। कल हमने इसके बारे में पढ़ा था कि साउंड क्या होती है, साउंड के करैक्टर्स क्या होते हैं, साउंड के करैक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, साउंड किस किस पे डिपेंड करती है। हमने लाउडनेस को डिस्कस किया था, आगे लाउडनेस किस पे डिपेंड करती है हमने वो पढ़ा था। फिर हमने पिच डिस्कस की थी जो कि श्रिल एंड ग्रेव साउंड्स के दरमियान डिफरेंस करती है। फिर उसके बाद हमने जो है स्टडी किया था उसकी वॉइस क्वालिटी को कि दो आवाज़ों के दरमियान हम किस तरह से फ़र्क कर सकते हैं कि ये उसकी सिर्फ वॉइस क्वालिटी होती है जिसकी बेस पर जो है हम दो आवाज़ों में फ़र्क कर सकते हैं। ठीक है, आज हम पढ़ने लगे हैं intensity of the sound. What is intensity of the sound? Intensity basically बोलते हैं किसी चीज़ की शिद्दत को, किसी चीज़ के इंटेंस होने को। तो इंटेंसिटी ऑफ साउंड क्या होती है आपकी? आवाज़ की शिद्दत। Sound energy passing per second through a unit area held perpendicular to the direction of the propagation of sound wave is called the intensity of sound। कि ऐसी साउंड एनर्जी जो कि एक स्पेसिफिक जो है वो एरिया की ऊपर से पास करती है, जो कि बिल्कुल उसके परपेंडिकुलर है, उसको हम क्या कहते हैं, वो आपकी साउंड एनर्जी है। सपोज करें ये आपका एरिया है, ये साउंड वेव जो हैं वो इस तरह से ट्रैवल कर रही हैं, ठीक है। तो ये बिल्कुल उसके क्या है, परपेंडिकुलर है। जब वो आके इसके साथ स्ट्राइक करेंगी तो इसको हम कहते हैं कि बेसिकली उस साउंड वेव्स की कितनी इंटेंसिटी है, ठीक है जी। Intensity of a sound is a physical quantity. अब ये क्या है, एक फिजिकल क्वांटिटी है, यानी कि मेजरेबल क्वांटिटी, हम इसको मेजर कर सकते हैं। हाँ, आपने matric में पढ़ा होगा, यानी कि आपने फर्स्ट ईयर में भी पढ़ा होगा कि क्या होता है फिजिकल क्वांटिटीज़, कौन सी क्वांटिटीज़ होती हैं। तमाम ऐसी क्वांटिटीज़ जिनको हम मेजर कर सकते हैं उन क्वांटिटीज़ को कहलाती हैं फिजिकल क्वांटिटीज़। बेसिकली दो तरह की क्वांटिटीज़ होती हैं, एक होती है आपकी बेस क्वांटिटीज़ और दूसरा आपकी होती है ड्राइव्ड। एक होता है आपकी बेस क्वांटिटीज़ और दूसरी क्या होती हैं आपके पास ड्राइव क्वांटिटीज़। बेस क्वांटिटीज़ ऐसी क्वांटिटीज़ होती हैं जिनकी बेसिस पर हम दूसरी क्वांटिटीज़ बनाते हैं, और ड्राइव क्वांटिटीज़ ऐसी क्वांटिटीज़ होती हैं जिनकी बेस जो बेस क्वांटिटीज़ में से ड्राइव की जाती हैं। ड्राइव करने का मतलब ही यही होता है किसी चीज़ के अंदर से निकालना, किसी चीज़ का नतीजा अखज़ करना, ठीक है जी।
ओके, तो अब हम पढ़ने लगे इस साउंड इंटेंसिटी का जो यूनिट होता है हम वो क्या होता है। साउंड इंटेंसिटी का बेसिकली जो यूनिट होता है वो होता है square watt per square metre. यहाँ पर जो है सॉरी थोड़ा सा मिसप्लेस हुआ है, यहाँ पर ये क्या बनेगा, वाट पर मीटर स्क्वायर। ये होता है साउंड इंटेंसिटी का यूनिट। अब आ जाता है जी sound intensity level. Sound intensity level, जो इंसानी कान है ना, ह्यूमन ईयर जो है वो इस वक्त तक जो 10⁻¹² watt per metre square की जो फ्रीक्वेंसी है वो लेकर more than 1 watt per metre square frequency जो है वो हम इंटेंसिटी जो है वो हम सुन सकते हैं, जो कि थोड़ा सा लाउड भी हो जाती है और पेनफुल भी होती है। The loudness of the sound also depends not only on the intensity of the sound but also on the physical condition of the ear. जाहिर सी बात है अगर आपके कान की कंडीशन ठीक है तो आपको एक मध्यम से साउंड भी जो है वो अच्छी और क्लियर सुनाई देगी, और अगर कुछ लोगों के ईयर्स जो होते हैं वो बेहद सेंसिटिव होते हैं, यानी कि वो छोटी छोटी आवाज़ों को भी बहुत अच्छे से जज कर लेते हैं। लेकिन अगर आपकी साउंड की ईयर की कंडीशन जो है वो फिज़िकल कंडीशन जो है वो बेटर नहीं है, आपको कम सुनाई देता है, तो फिर आपको थोड़ी सी लाउड साउंड भी जो है वो आपको जस्ट क्लियर ही आएगी, उसका आपके कान पर जेरिंग इफेक्ट नहीं होगा। The human ear is more sensitive to some frequencies rather than others. हमारे कान जो होते हैं वो ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। अच्छा जी, the loudness L of a sound is directly proportional to the logarithm of intensity. ये इसका फार्मूला है। L जो है वो बेसिकली क्या है, जो आपका लेवल ऑफ साउंड है, इंटेंसिटी लेवल जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू है लॉग आई के, ठीक है, इंटेंसिटी का लॉग। प्रोपोर्शनैलिटी के साइन को रिमूव करेंगे, हम कांस्टेंट लगाएंगे जो कि हमारा k है, तो आपकी इक्वेशन बन जाएगी L is equal to K log I। यहाँ पर k जो है वो आपका प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट के तौर पे काम कर रहा है। If L naught be the loudness of the faintest audible sound, L naught क्यों कहा है? L not basically वो कहते हैं कि आपकी सपोज करें कि लाउडनेस ऑफ the faintest, सबसे ज़्यादा कम सुनी वाली जाने वाली साउंड है, इंटेंसिटी I not पे, and L be the loudness of an unknown sound intensity, then we can write, अब हम क्या लिख सकते हैं कि एल not बिल्कुल सेम ऊपर वाली इक्वेशन है ये जो हमने लिखी थी, अब हमने इसको किसके टर्म में एक्सप्लेन कर दिया है, L naught is equal to K log I naught.
ओके, अब इक्वेशन 1 जो अभी हमने ऊपर पढ़ी है उसमें से हम इक्वेशन 1 और 2 को आपस में सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये बन जाएगा L minus L naught. L की जगह पे वैल्यू पुट करेंगे, वो क्या थी आपकी K log L, K log I minus L naught की जगह पे क्या आ जाएगा K log I naught. ठीक है, दोनों में के कॉमन आ रहा है और दोनों में लॉग का फार्मूला होता है अगर कोई चीज़ आपस में माइनस हो रही है तो इसका मतलब है कि वो लॉग में कन्वर्ट होके क्या हो रही है, डिवाइड हो रही है। ठीक है जी, ये एक फार्मूला है log I minus log I naught is equal to log I over I naught. ठीक है जी, this difference L minus L naught between the loudness L of an unknown sound and the loudness L is called the intensity level of the unknown sound. ये जो डिफरेंस है ये क्या कहलाता है, intensity level of the unknown sound. ऐसी साउंड जो कि हमें सुनाई तो दे रही है but we don't know what type of sound is that. The intensity level of an unknown sound is given by, अब इसका फार्मूला क्या है, intensity level is equal to log I over I naught. ठीक है जी, यहाँ पर जो आपकी के की वैल्यू है ना, that depends not only the units but also on the unit of intensity level. K की वैल्यू किस पे डिपेंड करती है, unit of intensity level. If the intensity of any unknown sound is 10 times greater than the intensity of I naught, वो कहते हैं अगर आपकी अननोन साउंड है उसकी जो इंटेंसिटी है, यानी कि अननोन साउंड की आई not intensity जो है वो 10 times greater than the original sound है, तो क्या होगा, the faintest audible sound जो होगी वो क्या हो जाएगी, 10 हो जाएगी, and the intensity level of I naught of such a sound is taken as unit. और इस यूनिट को हम कहते हैं बेल, यानी कि इंटेंसिटी को हम मेजर करते हैं एक ख़ास स्पेसिफिक यूनिट में, जिस यूनिट को हम नाम देते हैं बेल का। वो कहते हैं अगर हम वैल्यू ऑफ के जो है वो is equal to 1 कर दें, यानी कि अगर के जो है is equal to 1 बन जाए तो intensity level is equal to log, जो हमारा ऊपर वाला फार्मूला बनेगा वो क्या बनेगा, intensity level is equal to log I over I naught. ये है इन टर्म्स ऑफ बेल। अगर तो आपका इंटेंसिटी का यूनिट उस वक्त क्या है, बेल है, तो ये फार्मूला अप्लाई होगा। लेकिन बेल जो है वो बेसिकली क्या है, it is a very large unit, जैसे कि मैंने अब यहाँ पे लिखा भी हुआ है, bel is a very large unit of intensity level of a sound. Generally a smaller unit called decibel is used. इसीलिए लार्ज यूनिट के बजाय क्या यूज़ किया जाता है, छोटा यूनिट इस्तेमाल किया जाता है, और उस छोटे यूनिट को हम कहते हैं डेसीबल। डेसीबल जो होता है उसको एब्रीवेशन क्या है उसकी dB है, डी स्मॉल और बी कैपिटल।
It must be remembered that one bell is equal to 10 bell, यानी कि अगर हम जैसे आपका मीटर्स और सेंटीमीटर्स का हिसाब होता है कि 1 meter is equal to 100 centimeter and 1 centimeter is equal to 10 millimeters, जैसे वो हिसाब होता है, सेम उसी तरह से वन बेल जो होती है वो 10 डेसीबेल्स होती है। If the intensity level is measured in decibels, और अगर हम इसको डेसिबल्स में मेजर करते हैं तो ऊपर वाला जो हमारा फार्मूला है वो बस ये जो ऊपर वाला हमारा फार्मूला है ये जो चेंज होके बस सिर्फ ये आ जाएगा, intensity level is equal to, इसकी जगह पे हम क्या करेंगे, इस फार्मूला की जगह पे हम क्या करेंगे, 10 प्लेस कर देंगे, 10 log I over I naught. Using this we can construct a scale for measuring the intensity level of sound and such a scale is known as decibel scale. वो कहते हैं इसी वैल्यू को यूज़ करते हुए हम एक स्केल मेजर कर सकते हैं, ठीक है, हम एक स्केल बना सकते हैं, हम एक ऐसा स्केल बना सकते हैं जो कि इंटेंसिटी लेवल ऑफ साउंड्स को जो है डील करता है, और इस स्केल का नाम कहते हैं हम डेसिबल स्केल कहलाता है। Okay, this was our topic of intensity of sound. Basically intensity of sound जो है ना वो भी एक characteristic है of a sound, fourth characteristic of a sound. इंशाल्लाह student we will meet again. Allah Hafiz.